सभी सम्मानीय साथियों को मेरा सादर प्रणाम। हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में, प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी के मार्गदर्शन में निरंतर जनहित के कार्य हो रहे हैं। मैं अभी कुछ दिन फेसबुक पर लाइव हुआ था, तब हमने कहा था कि हम जल्द ही संविदा नीति जो हमारे मध्य प्रदेश शासन ने घोषित की है, उसी के अनुरूप हमारे कंपनियों में भी वह संविदा नीति लागू हो। आज उस संविदा नीति की स्वीकृति मेरे द्वारा दी जा चुकी है। मैं 20 जून को 20 जून 2024 को जो लाइव हुआ था, तब मैंने कहा था कि आ, उसमें वायदा किया था कि संविदा नीति जो 2023 का अनुमोदन हमारी प्रदेश सरकार ने किया है, उसके अनुरूप हम ये संविदा नीति लागू करेंगे। साथियों, हमारी सरकार की पहली प्राथमिकता है कि हमारे ऊर्जा विभाग के संविदा साथियों हेतु शासन के अनुरूप वो नीति लागू हो। नीति आपके हित का संरक्षण करने वाली है। हमारे संविदा अधिकारी कर्मचारियों का वेतन नियमित पद के समकक्ष मूल वेतन के 100% होगा, जो कि पूर्व में 90% था। पूर्व में नियमित पद के लिए जो भर्ती की जाती थी, विज्ञापन जारी होते थे, उसमें संविदा कर्मियों को 25 से 40% पर आरक्षित करने का प्रावधान था। अब वह प्रावधान 50% हो गया है। पूर्व में समता कर, कर्मियों को हर तीन वर्ष में अनुबंध करना होता था का प्रावधान था, परंतु इस नीति में अब एक बार अनुबंध के उपरांत समान संविदा शर्तों पर नए सिरे से अनुबंध की अब आवश्यकता नहीं होगी। पूर्व में संविदा कर्मियों की ड्यूटी के दौरान सेवा काल में मृत होने के उपरांत अनुकंपा नियुक्ति का प्रावधान नहीं था, अब अनुकंपा नियुक्ति उन्हें मिलेगी। नई संविदा नीति में संविदा अधिकारी कर्मचारी हो तो नियमित कर्मचारियों की तरह सेवा निवृत्ति उपरांत ग्रेजुटी का प्रावधान नहीं था। पूर्व में भी सेवानिवृत्ति उपरांत कोई लाभ नहीं दिया जाता था, वो लाभ दिया जाएगा। नई संविदा नीति में संविदा कर्मियों को भी नियमित कर्मचारियों की तरह राष्ट्रीय पेंशन योजना का लाभ दिए जाने का प्रावधान किया गया है। हमारी सरकार सेवानिवृत्ति उपरांत भी आपके परिवार का ध्यान रखेगी। तो हमारी सरकार ने जो कहा, इस सेवक ने आपसे जो 20 जून 2023 को फेसबुक के लाइव के दौरान कहा था, आज उस वायदे को पूरा कर रहे हैं हम लोग। आप सबको पुनः प्रणाम। जय हिंद, जय भारत।